Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel CryptoHindi. So I guess आज video another video about eigenlayer. So eigenlayer का जो है रीस्टैकिंग Re-Staking कैप जो है ओपन होने वाला है वापस। सो, इसके बारे में हम बात करेंगे एंड इसके अलावा इस प्रोजेक्ट में किस स्ट्रैटेजी के थ्रू आप गए तो मैक्सिमाइज कर सकते हैं आपका एयर ड्रॉप का रिवॉर्ड्स इन मल्टीपल प्रोजेक्ट्स। उसके अलावा इस प्रोजेक्ट के ऊपर 20 प्रोजेक्ट्स डेवलप कर रहा है, उसका एयर ड्रॉप भी हमको मिल सकता है। सो, सारे डिटेल्स इस वीडियो में रहेगा। सो वीडियो जरूर एंड तक देखना। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो वीडियो अच्छा लगा उसने कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। सो, इस वीडियो का लाइक जो फाइनल लाइक, सो अभी के अभी वीडियो लाइक बटन के ऊपर क्लिक करना। So let's begin the video guys. So guys first thing eigenlayer के बारे में मेरे चैनल में ऑलरेडी मल्टीपल टाइम्स मैंने वीडियो में मेंशन किया है एंड बहुत सारे यूजर जो है हमारा कम्युनिटी में ऑलरेडी इसमें टोकन स्टेक करके eigenlayer restaking पॉइंट जो है अर्न कर रहा है। एंड इसका बैकग्राउंड देखा तो इसका huge huge total value locked हुआ है। अभी देख सकते हैं ऑलमोस्ट 733,000 इथीरियम इसमें स्टेक्ड है, which is around valued at 1.8 billion dollars गए। सो 1.8 billion dollars worth of Ethereum जो है इस प्लेटफॉर्म के अंदर रिस्टेक्ड है एंड इसका अभी तक टोकन नहीं है, बट हम इसका Re-Staking पॉइंट जो है अक्यूमुलेट कर सकते हैं। सो ये ह्यूज प्रोजेक्ट होने वाला है एंड इसका जो है अभी इसमें Re-Staking टोकन जो है बहुत सारा पड़ा है, बट इसमें आपको एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा जिसके थ्रू आपको दो मेजर प्रोजेक्ट्स का एयर ड्रॉप ला सकते हैं। सो फर्स्ट थिंग इसका रीसेंट अनाउंसमेंट देखा तो ऑल्ट लेयर की तरफ से ऑल्ट लेयर जो था eigenlayer को टेक को यूज कर रहा है। सो ऑल्ट लेयर जो एयर ड्रॉप अनाउंसमेंट किया, ऑल्ट लेयर बाइनेंस में भी लिस्ट हो रहा है एंड इसका एयर ड्रॉप देख सकते हैं क्वालिफाइड eigenlayer restaker. So eigenlayer में जो भी यूजर्स रीस्टेक किया मेरा वीडियो देखे वो सारा यूजर्स को ऑल्ट लेयर की तरफ से टोकन एयर ड्रॉप मिल रहा है एंड आप उसको सीधा बाइनेंस में सेल कर सकते हैं। ये सिंपल बोनस है गाइस, हमको eigenlayer टारगेट के थ्रू हमने स्टे किया था, बट उसके अलावा हमको इस type of bonus air drops मिल रहा है। इस टाइप ऑफ और भी ट्वेंटी प्रोजेक्ट्स है वो आपको अभी वीडियो एंड में दिखा दूंगा। एंड सेम वे अभी जो है इसका Re-Staking कैप ओपन हो रहा है। इनकेस अभी तक आपने रीस्टेक नहीं किया तो मे बी इस अपॉर्चुनिटी में रीस्टेक कर सकते हैं। इसका जनवरी ट्वेंटी नाइन्थ को Re-Staking कैप्स ओपन हो रहा है, इसका मतलब ट्वेंटी नाइन्थ जैन को आप जाके वापस इसमें eigenlayer में Re-Staking कर सकते हैं फॉर फोर डेज। फोर डेज के बाद फिर लॉक होगा, उसके बाद आप फिर से स्टेकिंग नहीं कर सकते इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। सो ये इसका डेट एंड डिटेल्स है। सो, अभी इसका बहुत सारा प्रोजेक्ट के साथ ऑलरेडी कोलैबोरेशन है, बट मेरे हिसाब से आपको एक स्ट्रैटेजी, सिंपल स्ट्रैटेजी बताऊंगा जिसके थ्रू आपको मैक्सिमाइज कर सकते हैं एयर ड्रॉप। सो इसमें अगर आप देखा तो टॉप थ्री स्टेकिंग प्लेटफॉर्म्स और टॉप थ्री स्टेकिंग एलएसटीज देखा तो लीडो स्टेक्ड इथीरियम के ऊपर 197,000 इथीरियम स्टेक्ड है। सेकंड जो है स्वेल स्टेक्ड इथीरियम, इसके ऊपर ऑलमोस्ट 113,000 इथीरियम है। एंड थर्ड वन जो है रॉकेट पूल, इसके ऊपर 52,000 इथीरियम पड़ा है। इन टॉप थ्री में देखा तो लीडो का टोकन है, रॉकेट का टोकन है, बट स्वेल का टोकन नहीं है, बट इसका एयर ड्रॉप ऑलरेडी कंफर्म है। सो हम इसलिए इस वीडियो में स्वेल के ऊपर भी टारगेट करेंगे। सो अगर लीडो स्टेक्ड इथीरियम का टोकन का मार्केट कैप देखा तो almost 2.5 billion dollars market cap में चल रहा है, रैंक 37 में है। एंड थर्ड पोजीशन में जो है रॉकेट पूल, उसका टोकन का मार्केट कैप देखा तो 610 मिलियन डॉलर मार्केट कैप में चल रहा है, which is around 111। But अगर बीच वाला थर्ड जो हमने देखा है, सेकेंड वाला स्वेल स्टेक्ड इथेरियम जो थोड़ा कम है लीडो से, इस प्रोजेक्ट में देखा तो इसमें अभी तक टोकन नहीं है। इसमें अब already 417 million dollars worth of Ethereum इसमें स्टेक्ड है। अराउंड सिक्सटीन one hundred and sixty seven thousand Ethereum इसके ऊपर स्टेक्ड है। ये एक एल एस टी टोकन है स्वेल इथेरियम, एंड इसका जो है टोकन ऑलरेडी कंफर्म्ड है। सो अगर आपको सिंपल स्ट्रेटजी बताए तो मेरे हिसाब से आपको स्वेल इथेरियम में इथेरियम स्टेक करके ये जो एल एस टी टोकन मिलेगा इसको लेके आप eigenlayer में स्टेक किया तो आपको दोनों प्रोजेक्ट्स का एयर ड्रॉप मिलेगा। सो फर्स्ट जो है इसमें स्वेल में रीस्टेक करने से आपको हर इथेरियम के लिए वन इथेरियम आप स्टेक करके उसको लेके रीस्टेक किया तो थर्टी पेल्स प्लस थर्टी पेल्स आपको सिक्सटी पेल टोकन आप पेल्स मिलेगा। सो इस पेल को आप डायरेक्टली स्वेल में कन्वर्ट कर सकते हैं on the token generation event. So इधर देख सकते हैं pels represent a share of the Swell token airdrop, so which can be converted into Swell token on the token generation event. Token generation event इसका Q1 एंड में प्लान है, विच मींस मार्च एंड तक आपका टोकन आ सकता है। सो, इसमें करने से हमको स्वेल भी जो है बड़ा प्रोजेक्ट हो सकता है क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा इथेरियम स्टेक्ड है and comparative to other L S Ts देखा तो ये ह्यूज पोटेंशियल हो सकता है एयर ड्रॉप के लिए। सो इसमें आप जाके ट्राई कर सकते हो। सो अभी आपको स्ट्रैटेजी दिखाऊंगा। जब eigenlayer का Re-Staking कैप ओपन होगा आपको फर्स्ट स्वेल में जाना होगा, मेरा लिंक नीचे रहेगा, रेफरल लिंक यूज कीजिए ताकि आपको थोड़ा extra pals, ten extra pals जो है आपको मिलेगा। सो इसमें आके आपको इथेरियम को स्टेक करना होगा। एक इंपॉर्टेंट चीज है गाइस, इसमें आपको blindly small small amount invest मत करना। स्मॉल अमाउंट कर रहा तो इग्नोर कीजिए, स्किप कीजिए एंड इसको लॉन्ग टर्म के लिए टारगेट कीजिए। सो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इथेरियम बुल रन के लिए अक्यूमुलेट किया, आपके पास वैलेट में पड़ा है तो तब जाके आप इसमें स्टेक कर सकते हैं ताकि आपको थ्री टू सिक्स मंथ्स में अच्छा खासा आपको Re-Staking पॉइंट्स मिलेगा, उसका एयर ड्रॉप मिलेगा, स्वेल का एयर ड्रॉप मिलेगा एंड बाकी जो एयर ड्रॉप्स आ रहा है लाइक ऑल्ट लेयर इस टाइप का बोनस एयर ड्रॉप भी आपको मिल सकता है throughout the bull run. But uh, इसमें जो है थ्री टू सिक्स मंथ्स के लिए लॉन्ग टर्म सोच लीजिए and minimum around point five Ethereum stake किया तो आपको अच्छा रहेगा। कम like point one point two Ethereum stake किया तो आपको ट्वेंटी टू थर्टी डॉलर जो है गैस फीस में चले जाएगा। सो, वो आपको ध्यान में रखना होगा। So let's start. So first Swell Ethereum में जाके हम पॉइंट फाइव इथेरियम डिपॉजिट कर रहा, प्रोसेस कीजिए, कंफर्म कीजिए एंड दैट्स ऑल। फर्स्ट हमारा फोर डॉलर्स का ऑलमोस्ट फाइव डॉलर्स का ट्रांजैक्शन फीस लगा। अभी हमारा स्टेकिंग कंप्लीट हो गया एंड हमको एस डब्ल्यू इथेरियम मिला। अभी इस एस डब्ल्यू इथेरियम को हम लेके Re-Staking कर सकते हैं। सो पोर्टफोलियो में जाके आप चेक कर सकते हैं मेरा पॉइंट फाइव इथेरियम जो है कन्वर्ट हो गया। सो अभी स्टेकिंग टाइम में जाके रीस्टेक क्लिक करके इधर आपको रीस्टेक नाउ के ऊपर क्लिक करना होगा। सो तब जाके आपको eigenlayer में जाएगा, इधर आपको स्वेल स्टेक्ड इथेरियम का टैब दिखेगा, इसको क्लिक कीजिए एंड इधर आपको अमाउंट एंटर करके डिपॉजिट करना होगा। सो अगर आप अभी किया तो आपको इधर डिपॉजिट्स आर पॉज्ड करके एक एरर आएगा। सो देख सकते हैं अगर आप किया तो डिपॉजिट्स आर पॉज्ड करके एरर आएगा। आपको ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी तक वेट करके जब इसका एल एस टी ओपन होगा तब जाके आप इसमें आके डिपॉजिट कर सकते हैं। सो फर्स्ट जो है अप्रूव ट्रांजेक्शन अराउंड थ्री डॉलर्स लगेगा फीस, देन सेकेंड ट्रांजेक्शन जो है आपको टेन डॉलर्स लगेगा। सो टोटल हमको सिक्सटीन टू सेवनटीन डॉलर्स का गैस फीस चले जाएगा एंड हमारा स्वेल इथेरियम जो है सक्सेसफुली स्टेक हो गया। सो, बस इतना ही। वन से स्टेक करती है आपको सिक्सटी टू सेवेंटी स्वेल में पेल्स मिलेगा जो स्वेल टोकन का एयरड्रॉप देगा। उसके अलावा हमको eigenlayer में Re-Staking पॉइंट जो है अक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो बस ये बेस्ट स्ट्रैटेजी बोल सकते हैं। दो मेजर एयरड्रॉप्स हम टारगेट कर रहा eigenlayer एंड स्वेल। उसके अलावा इसमें जो भी Re-Staking कर रहा उसके ऊपर बहुत बड़ा इकोसिस्टम बना है ऑलरेडी। सो देख सकते हैं ऑलमोस्ट मेनी प्रोजेक्ट्स पड़ा है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी प्रोजेक्ट्स है। सो मैंने आज एक ट्वीट डाला था सो जिसमें आप देख सकते हैं ट्वेंटी प्रोजेक्ट्स का लिस्ट है जो eigenlayer टेक को यूज करके उसके ऊपर बिल्ड कर रहा है। ये प्रोजेक्ट्स भी जस्ट लाइक ऑल लेयर उस प्रोजेक्ट का टोकन eigenlayer रीस्टेकर्स को दे सकता है। सो, इसके सिंपल स्ट्रैटेजी के थ्रू अगर आपके पास इथेरियम लॉन्ग टर्म के लिए पड़ा है तो जस्ट उसको स्टेक कीजिए, eigenlayer airdrop मिलेगा, स्वेल का एयरड्रॉप मिलेगा एंड उसके बाद बाकी जो बोनस एयरड्रॉप जो है हमको उसमें भी एडवांटेज मिलेगा। सो, बस ये गाइस आपका आज का video all about this strategy. So आप चाहिए तो ट्राई कर सकते हैं। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज गाइस, ये Re-Staking जो है फोर डेज के लिए ओपन होगा। अगर आप ये वीडियो फोर डेज लिमिट होने के बाद क्लोज देख रहा तो आपको एक और ऑप्शन है ईथरफाई के थ्रू आप जब चाहिए तब स्टेकिंग कर सकते हैं। बट ये जो है इनडायरेक्टली स्टेकिंग होगा, बट आपको eigenlayer पॉइंट्स तो मिलेगा। बट प्रॉब्लम ये है कि अभी देख सकते हैं ईथर ऑल लेयर का एयरड्रॉप मिला है। सो हमको नहीं पता क्या ईथरफाई स्टेकर्स को एयरड्रॉप मिलेगा या नहीं। सो आई ऑल लेयर अभी एयरड्रॉप जो है ईथरफाई को कुछ टोकन एलोकेट किया तो वो ईथरफाई जो है हमारा जो कम्युनिटी मेंबर जो स्टेक किया उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। सो मैं मैक्सिमम रिकमेंड करूंगा डायरेक्टली स्वेल का वे थ्रू आप स्टे कीजिए ताकि दो मेजर एयरड्रॉप्स मिलेगा। इन केस आपका कैप क्लोज हुआ तो आपको अर्जेंट है तो तब जाके आप ईथरफाई से स्टे कर सकते हैं। सो बस यही गाइस आज का video all about eigen layer and इसका स्ट्रैटेजी। ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा मेरे चैनल को फर्स्ट मार तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो वीडियो कमेंट में मेंशन करना। So that's all guys, thanks for watching, जय हिंद।